लेसर प्लान नंबर फूर कक्षा ग्यारवी विसे जीविग्यान काल खंड फूर्थ सम्यावधी 40 मिनट प्रकरण का नाम है अर्थ सुत्री कुष्ट का विभाजर समान्य उद्धे से चात्रों में दिविग्यान विसे के प्रती रूजी उत्पन करना चात्रों में ज्यानि ग्रिष्ट कोड का विकास करना चात्रों में अन्वेसर के प्रती रूजी उत्पन करना चात्रों को विभाजर के महतों से अवगत करना विशिष्ट उद्धे से चा शाट्रो को सक विभाजन के बारे में उप्डाव तौ दान करना डिए長HHHH प्रावीदी प्रस्णुत्रिा करण स्पष्टी करण सिक्षड शूत्र ल्याज अग्यात की और सरल से Customer सथूल की और प्रस्तावना प्रस्टन हमारे शरीर किस से बिलकर बना होता चात्र चात्र आंसर करेंगे को सिपाव से कुसकाव की संख्या में व्रिद्धी कैसी होती है आंसर को सिपाव व्रिद्धी अब क्या समस्थ्ति है इसका अंसर सात्र नहीं दे पाएंगे यह समस्यात्मा क्वश्ण रहेगा उदेश से कथन अज हम सब अर्ध सुत्री कोस्थी का व्रिद्धा करेंगे सिक्षड बिंदू से रिलेटेट डायग्राम को बटर पेपर में बना कर साइड में सिपका लेंगे सिक्षड बिंदू है अर्थ सुत्री विभाजन अर्थ सुत्री वाजन एक दोहरे विभाजन की प्रक्रिया है जो जरन कोशिकाओं में संपन्न होती है एवं इसके फल्सुरूप एक मात्री कोशिका से चार पुत्री कोशिकाओं का निर्माड होता है विभाजन के बाद बनने वाली कोशिकाओं में गुडशूत्रों की संख्या मात्री कोशिका की तोलना में आधी रह जाती है अता इस विभाजन को नियूनकारी विभाजन कहते इस प्रकार की कोशी का विजमयन 1887 ने देखा। इसका विषित अध्यान स्ट्रास्बरकर द्वारा 1888 में किया गया, मियोसी सब्द कप्रत बादन सरप्रसम फार्मर एवा मूरे ने 1905 में किया इस प्रकार का भी भाजन केवल जनन करने वाली कोईसी काउम में होता है जहां युगमक बनते हैं इसते रिलेटेट दो कोश्चन निकालेंगे अर्थ सुत्री भाजन किस प्रकार की प्रक्रिया है दो अर्थ सुत्री भाजन की प्रक्रिया इसका आंसर है दूसरे कोश्चन में उसी सब्द कप्रत बादन किष्ण की इसका आंसर है फार्मर एवा मूरे ने शिक्षण बिंदो अर्ध सुत्री भाजन के क्रियाविधी दो उप विभाजन के बाद पूरी होती है पहला है प्रथम अर्ध सुत्री भाजन दूसरा देती अर्ध सुत्री भाजन प्रतम अर्थुत्रे विभाजन या विभाजन भी विष्रामा वस्था केंद्रक तथा उसका द्रवर विभाजन की तीन उप आवस्थाओं में ओड़ होगी इस विभाजन के बाद नय के अंद्रक में गुल्ड सुत्रों की संक्या आधिरा जाती अता मियोसिस वन को हेटेरो टाइपिक विभाजन कहते हैं विस रामा वस्था के बाद प्रथाम अर्ड सुत्रों भाजन निम्न चरणों में पुर्ण होती हैं पूर्वावस्था 1, मध्यावस्था 1, पश्चावस्था 1, अंत्यावस्था 1, क्रॉस कोश्चन करेंगे, प्रथा अर्जुत्री भाजन कितने चर्डों में पूरी होती है, स्कांसर अर्जुत्री भाजन किसे कहती है, स्कांसर अर्जुत्री भाजन किसे कहती है, स्कांसर अ उप अवस्था में भाजित किया गया है, पहला है लेप्टोटिन अवस्था, इसमें केंद्रक आपार एवं आयतन में बड़ा दिखाई देता है, क्रोमेटिन जाली का संघनित होकर गुड़ सुत्रों का निर्माड करती है, सेकंड है जैगुटिन अवस्था, इस अवस्था नीमल सम्मेशर कहा जाता है, सुत्र युगमन के बाद गुड़ सुत्रों के जोड़ को, जुगमित गुड़ सुत्र कहते हैं, सुत्र युगमन की प्रक्रिया पुर्वा वस्था वन के किस उप अवस्था में होता है, इसका आंसर है जैगुटिन उप अवस्था, सुत्र यूगमन के बाद गुर सुत्र के जोड़े को क्या कहते हैं इसका आंसर है यूगमित गुर सुत्र सिक्षड बिंदों पूरुआ वस्था प्रत्हम, third पाइकेट इन अवस्था, यूगमित गुर सुत्रों में से प्रत्य गुर सुत्र दो क्रॉमैटिट्स का बना होता है, इस इनके खंडों का आदान प्रदान होता है, इस क्रिया को जीन विनिमे कहते हैं, नेक्स हैं डिप्लूटीन अवस्था, सिनेप्टिकल एवं आकरसर बल में कमी के कारण, बाइविलेंट एक दूसरे से अलग होने लगते हैं, गुर्शूत्र अचानक एक दूसरे से अलग नहीं होते हैं, बलकि कुछ इस्थान पर आपस में जुड़े होते हैं, इन बिंदो को क्येजमा कहते हैं, पहला कोश्चन जीव जिन विनिमे की प्रक्रिया पूरुव आवस्था वन के किस उप आवस्था में होती, सिक्षण गाप्यकिटिन उप आवस्था, सिक्षण बाइवे इस आवस्था में गुड़ सुत्रों का संगरन एवं संगुचन जारी रहता है, फलता ये छोटे होते जाते हैं, गुड़ सुत्र यूग में पर आपस्थित की आज मेटा, गुड़ सुत्री भुजाव से नीशे, और उनके सिर्ष पर सिसकने लगते हैं, इस क्रिया को टर गुड़ सुत्रों का उन्मु की करण इस प्रकार होता है कि उनके सेंट्रो मियर, द्रुवो की और तथा भुजाएं मध्य रेखा पर होती हैं, इसे क्रास कोस्चन निकालेंगे, बसने पहला टर्मिनलाइजेशन की प्रक्रेया पुरु आवस्था वन की किस उप आवस्थ प्रथम, सिक्षड बिंदू पस्चा वस्था प्रथम, समझाद गुड़ सुत्रों की जोड़ी के बीच विकर्षड पैता होता है कि इसके फाल्सरुप उनके बीच संबर्ख पूर जाता है, एवं वे एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, समझाद गुड़ सुत्रे विपरि प्रथम की अलग होना डिस जंक्षन कहलाता है, एक्सा अंतिय आवस्था पढ़्थम, इस आवस्था में निमने क्रिया होते हैं, गुड़ सुत्र दोनों द्रोग और पहुंच जाते हैं, गुड़ सुत्र पुना क्रोमाटिन जालिका के रूप में परिवर्थित हो जाते ह समजात गुड़ सुत्र विप्री जोग और गती करने लगते हैं, इसका अंसर है पश्चा वस्था प्रथम, जोड़ी सी क्रोमोस्था का अलग होना क्या कहलाते हैं, इसका अंसर है डिस जंक्षन सिक्षण बिंदू द्वेते अर्धो सुत्री विभाजन मियोसिस 1 की पूर्ड होने के बाद मियोसिस 2 की सुरुवात होती है, यह तीन आस्ता अंत्रावस्था के अंद्रक विभाजन एवं कुछ कद्रविभाजन में बुरा होता है इसके अंत्रावस्था को इंटरकाइनेसिस या इंटरामियोटिक इंटरफेस कहते हैं मियोसिस 2 के बाद केंद्रक में गुड़ सुत्रों की संख्या में कोई परिवर्थन नहीं होता अता इसे होमर टाइपिक विभाजन कहते हैं अंत्रवस्था या अंत्रवस्था प्रथम एवं पूर्वा वस्था टू के बीज की उपा पचाई अवस्था है या जीवन अवस्था के समान होता है S तथा G2 अवस्था नहीं पाय जाते हैं नगे केंद्रख में प्रत्य गुर्षूत्र पहले से ही दो क्रॉमेटिट के बने होते इसकारण इसमें S अवस्था नहीं पाय जाते हैं क्रोस कोशन होमियोटाइपिक विभाजन किसे कहते हैं इसका आंसर है द्वितिय अर्धसूत्री विभाजन अंत्रावस्था प्रथम एबं पूर्वा वस्था द्वति के बीज की उपापज़ई अवस्था को क्या काते हैं इसका अंसर हैं अंत्रावस्था सिक्षण बिंदू मियोसिश द्वितिय केंद्रक द्रवे विभाजन मियोसिश 200 का केंड़क वीभाजन 4 अवस्थास में पूर्ड होता है पूरव अवस्था द्वीतिये इसमें क्रोमेतिन जाल संग नितोकर गुलसुत करेतों करेते हैं केंड्रिकहा आवं केंड्रक जिल्ली नेस्ट हो जाते हैं सेकंड मध्ययावस्था द्वेतिये3 कभी गुड़ सुत्र मध्य रिखा पर आ जाते हैं तर्कु तंतु बन जाते हैं जो गुड़ सुत्र के सेंट्रो मेर से जुड़ जाते हैं नेक्स है पस्चा वस्था अंद्वीति इसमें प्रत्रिक गुड़ सुत्र का सेंट्रो मेर विभाजित होता जाता है तर्कूतंतू में खेचाव के कारण पत्तिक गुड़ सुत्र का क्रोमेडिन अलग होकर लिपीद्रोग योड़ चले जाते है अंत्य अवस्थाद ग्वितिये द्रोगो पर इस्थित गुड़ सुत्रोों के समों के चारों और केंद्रक्चिली बन जाते हैं केंद्रक विभाजन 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 के कोशिका द्रवे विभाजन अर्ध सुत्री कोशिका विभाजन में केंद्रक द्रवे का विभाजन दो विधियों द्वारा होता है पहला विधिये सक्सेस्टी विधिये ऐसे कोशिका द्रवे विभाजन में कोशिका द्रवे दो बार विभाजित होता है पहले मियोसिस 1 के बाद तम दूसरे मियोसिस 2 के बाद मियोसिस 1 के बाद दो संपोर्ड कोशकाय बन जाते हैं ये दोनों बाद में मियोसिस 2 द्वारा विभाजित होता है नेक्स हैं साइमल्टेनियस विधी द्वारा इसमें मियोसिस वन के बाद कोशिका द्रवेवी भाजन नहीं होता है, बलकि मियोसिस टूट के बाद यह दो भिन तलों में बठता है, मियोसिस वन के बाद मातरी कोशिका से दो कोशिका ना बनकर केवल दो केंद्रक ही बनते हैं, पहला अर्ध सुत्री भाजन के बाद एक द् पुन्रव रित्य कंद्रवाद माज अब्जेक्टिव टैप के सौट कोशेंगे किस प्रकार की प्रक्रिया है कि सेकंड कोशन है प्रताम अड्धुत्र भाधन कितने चरोडों में पूर्ण होता है थर्ड कोशन सुत्र युगमन की प्रक्रिया पुर्वा वस्था वन की किस उप अवस्था में होता है फूर्थ कोशन सुत्र युगमन के बाद गुर्ड सुत्र के जोड़ों को क्या कहते है फिफ्थ जीन वील में की प्रक्रया पुर्व अवस्था वन की किस उप अवस्था में होता है स्याम पर्ट कार्या इसमें अर्ध सुत्री भाजान से रिलेटर इंपोर्टन पॉइंट्स को लिखते है अर्ध सुत्री भाजन की प्रक्रा जरन कोश्काओं में पाया जाता है अर्ध सुत्री भाजन में एक मात्री कोश्काओं से चार पुत्री कोश्काओं का निर्माण होता है अर्ध सुत्री भाजन से बने पुत्री कोश्काओं में गुड़ सुत्रों की संख्या मात्री कोश्क कुछ इस्थानों पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं इन बिंदों को क्या कहते हैं फिफ्ट कोश्चन है हम्यों टापिक विभाजन किसे कहते हैं नेक्स आता है ग्रीकारे इसमें एक लॉंग कोश्चन देंगे अर्थ सूत्री कुछ के विभाजन में कुछ का द्रावे का विभाजन की दो वीदियो का वरणन कीजिए ग्रीकारे के साथ ही पार्ट सोजना है लेसन प्लान कंप्रिक हो जाता है